सो गाइस इस वीडियो के अंदर मोशन को हम ग्राफ के थ्रू समझने वाले हैं। और गाइस ये टॉपिक से ना बहुत सारे बच्चे दूर भागते हैं, बट यार अगर इसके अंदर के कॉन्सेप्ट और फैक्ट को आप समझ लोगे ना, ये चीज़ें बहुत सिंपल होती है और इससे ज़्यादा दूर आप भाग ही नहीं सकते, क्योंकि आगे जाके बहुत सारी चीज़ें इससे ही मिलने वाली है। इसलिए इन चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है कि कब क्या रहता है। एंड डिस्क्रिप्शन में गाइस पूरा का पूरा PLAYLIST दिया हुआ है, आगे की स्टडी भी आप जारी रख सकते हो। एंड दूसरी बात गाइस, टेलीग्राम भी है, टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लो, जिससे क्या होगा जो भी हमें भेजना है वो चीज़ें हम वहाँ भेज देंगे। नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार एंड सपोर्ट दिखा सकते हो, इसी से तो हमें थोड़ा मोटिवेशन आता है। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। पहला जो टॉपिक हमारे बुक में दिया हुआ है ऑब्जेक्ट एट अ रेस्ट। इसके अंदर आप देखोगे कि एक्स एक्सिस पे टाइम पीरियड दिया हुआ है एंड वाई एक्सिस पे अगर आप देखोगे, वाई एक्सिस पे आप देखोगे तो हमें डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है। अब एक चीज अगर आप फोकस करोगे तो एक्स एक्सिस, एक्सिस के थ्रू ये लाइन बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, पर वाई एक्सिस के थ्रू बस एक ही पॉइंट पे दिखाई दे रहा है, एक ही पॉइंट, एक ही पॉइंट। मतलब इससे हमें प-, ये पता चल रहा है कि हमारा ऑब्जेक्ट रेस्ट में, टाइम तो बढ़ रहा है बट ऑब्जेक्ट हमारा क्या है, रेस्ट में। ऑब्जेक्ट कैसा है, रेस्ट में। इससे हमें समझ, क्योंकि वाई एक्सिस पे वो एक ही पॉइंट पे रुका हुआ है, तो ऑब्जेक्ट कैसा है, रेस्ट में। इस तरह से हमें, हमें हम ग्राफ के थ्रू ऐसे दिखा सकते हैं। अब दूसरा अगर मैं आऊं, ये वाला, ये देखो। अब गाइस यूनिफॉर्म क्या होता है, सबसे पहले यूनिफॉर्म मोशन समझ लेते हैं। यूनिफॉर्म मोशन, मोशन मतलब equal distance in equal interval of time. ये नाइन्थ स्टैंडर्ड में हमने पढ़ा था। अगर मान लो जस्ट एग्जांपल समझाने के लिए बता रहा हूं कि पहले एक घंटे में कोई बंदा एक किलोमीटर गया, दूसरे एक घंटे में भी एक किलोमीटर गया, तीसरे एक घंटे में भी एक किलोमीटर गया, तो वो यूनिफॉर्म मोशन परफॉर्म कर रहा है। कौन सा मोशन? Uniform motion. अगर मान लो पहले एक घंटे के अंदर वो तीन किलोमीटर गया, दूसरे एक घंटे के अंदर दस किलोमीटर गया, फिर तीसरे एक घंटे के अंदर आधा ही किलोमीटर रहा, तो भाई वो नॉन यूनिफॉर्म मोशन, मोशन है। बट यहाँ हम जो बात कर रहे हो, बात कर रहे हैं यूनिफॉर्म वेलोसिटी का। तो डिस्प्लेसमेंट और टाइम के अगेंस्ट हम क्या करेंगे, ग्राफ को ड्रॉ करेंगे डिस्प्लेसमेंट। तो वाई एक्सिस पे हमने डिस्प्लेसमेंट ले लिया और एक्स एक्सिस पे हमने क्या ले लिया, टाइम। क्योंकि आप लोग अगर मुझसे बहुत पहले से पढ़ रहे हो तो आपको ये चीजें पता है कि भाई वेलोसिटी को अगर हमें एक्सप्लेन करना है तो हमें डिस्प्लेसमेंट को एक्सप्लेन करना ही पड़ेगा, क्योंकि वेलोसिटी का आप सभी को पता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, डेफिनेशन याद होगा ना। तो बस यहाँ यूनिफॉर्म है। यूनिफॉर्म मतलब गाइस अगर मैं थोड़ा सा यहाँ ड्रॉ करके थोड़ी सी चीजें, क्योंकि प्रॉपर तरीके से तो ड्रॉ तो नहीं होगा, फिर भी मैं बताना चाहूंगा कि पहले एक घंटे के अंदर, दूसरे एक घंटे के तीन, तीसरे एक घंटे के अंदर, सबके अंदर सेम सेम, पहले में एक किलोमीटर, दूसरे में भी एक किलोमीटर, तीसरे में भी एक किलोमीटर, चौथे में भी एक किलोमीटर। जब ऐसा ड्रॉ करके इस तरह से आप करोगे ना, तो आपके लिए जो लाइन ड्रॉ होगा वो स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होगा। कैसा लाइन ड्रॉ होगा? स्ट्रेट लाइन, क्योंकि हर घंटे के अंदर सेम ही है। टाइम तो है, पहले एक घंटे के अंदर दस गया, दूसरे में भी दस ही जाएगा, तीसरे में द, मतलब पहले में दस गया तो दूसरे में भी दस, तीसरे में भी दस, चौथे में भी दस, तो ऐसा जो लाइन ड्रॉ होगा वो स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होगा। ओके, बट ये क्या पॉजिटिव एक्स एक्सिस, तो हमारा क्या रहेगा, लाइन ऊपर की तरफ जा रहा है, और वही अगर नेगेटिव एक्स एक्सिस है बट यूनिफॉर्म है तो डिक्लाइन हो जाए, नीचे की तरफ जाएगा बट स्ट्रेट लाइन जाएगा।
ओके, क्योंकि यूनिफॉर्म है, याद रखना, यूनिफॉर्म मतलब कि हर टाइम के अंदर सेम ही सेम ही डिस्प्लेसमेंट कवर कर रहा है, सेम डिस्प्लेसमेंट कवर कर रहा है, कोई चेंजेस नहीं हो रहा है। तो इसीलिए पॉजिटिव एक्सिस रहा तो लाइन ऊपर की तरफ, नेगेटिव एक्सिस रहा तो लाइन नीचे की तरफ, बट स्ट्रेट लाइन रहेगा। इसके बाद गाइस अब हमारा रहा है ऑब्जेक्ट परफॉर्मिंग ऑसिलेटरी मोशन। ये थोड़ा मैं आपको समझा देना चाहूंगा यहां। जैसे अब मान लो आपने पेंडुलम देखा है, पेंडुलम जो घड़ी के अंदर रहता है, बॉब रहता है, वो वो पहले ऊपर जाता है, मतलब एक्सट्रीम पोजीशन पे जाता है, देन मीन पोजीशन पे, अगेन एक्सट्रीम पोजीशन पे, देन मीन पोजीशन पे। मतलब आप देखो कि इसकी स्पीड कांस्टेंट ही है, इतने पे ऐसे ऐसे घूम रहा है, ऐसे घूम रहा है, ऊपर गया, देखो लाइन ऊपर गई, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर आया, फिर नीचे, मतलब इसकी जो स्पीड है वो कांस्टेंट है, वो एक ही जगह उतना ही कवर कर रहा है, उतना ही कवर गया। पहले ऊपर मतलब गया, देखो एक्सट्रीम पे, देन अगेन मीन, फिर अगेन एक्सट्रीम पे, फिर मीन, अगेन एक्सट्रीम मीन। तो इस तरह से जो मोशन परफॉर्म हो रहा है वो मेरे लिए क्या होगा, ऑब्जेक्ट परफॉर्मिंग ऑसिलेटरी मोशन। और गाइस ये देखो, ये भी सेम ही कवर कर रहा है, सेम स्पीड कवर कर रहा है, सेम स्पीड कवर कर रहा है, इसीलिए एक ही लाइन के अंदर ड्रॉ किया हुआ है। ऐसा थोड़ी पहले में इतना चला गया, दूसरे में इतना गया, ऐसा नहीं है, सेम स्पीड कवर कर रहा है, इसीलिए ग्राफ इस तरह का ड्रॉ हुआ है। अब सबसे सिंपल और सबसे मजेदार ग्राफ ये देखो, object in non uniform motion. Non uniform motion मैंने अभी बताया था कि इक्वल टाइम, टाइम तो सेम ही रहेगा ना भाई, equal time but unequal distance, unequal distance, अगर टाइम सेम है बट डिस्टेंस अनइक्वल है तो उसको हम नॉन यूनिफॉर्म मोशन बोलते हैं। वही इसी तरह से अगर मैं नॉन यूनिफॉर्म मोशन की बात करूं तो वही चीज है कि equal time but unequal distance, तो हम उसको यहाँ थोड़ा ड्रॉ करके मैं थोड़ा आपको दिखा दे, चलो यहाँ पहले मैं बता देता फिर वहां देखो पहला टाइम, ये देखो टाइम सब जगह, टाइम का देखो सब में सेम ही है, देखो टाइम, बट आप देखोगे अगर फोकस करोगे आपको दिखाई देगा कि भाई ये देखो पहले में इतना ही कवर किया, दूसरे में इतना कवर कर लिया, तीसरे में इतना कवर कर लिया, तो पहला लाइन ऐसा ड्रॉ हो रहा है, ओके, दूसरे में लाइन ऐसा ड्रॉ हो रहा है, ये देखो तीसरे में लाइन ऐसा ड्रॉ हो रहा है, और चौथे में लाइन ऐसा ड्रॉ हो रहा है। इधर अगर दोनों को टाइम और टाइम और जो मैं डिस्प्लेसमेंट उसको मैं अटैच करूं तो अगर मैं लाइन ड्रॉ करूं तो ये स्ट्रेट लाइन ड्रॉ हो ही नहीं सकता, ये तो इस तरह का लाइन ड्रॉ होगा ना, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ ही नहीं हो सकता। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होने के लिए दोनों साइड इक्वल होना चाहिए, ये तो अनइक्वल है, ये देखो पह, पहले में इतना कवर हुआ, बाद में इतना, फिर इतना, फिर इतना, तो यहाँ क्या है, यहाँ जो डिस्प्लेसमेंट है वो अनइक्वल है, इसीलिए यह लाइन स्ट्रेट ड्रॉ नहीं हो रहा है दोस्तों। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, जहां से जो मैच होता है ये ड्रॉ करके, ये देखो मैं इसको और क्लीन करके फिर से मैं आपको बताता हूँ। तो ये आप देखोगे पहला वाला पॉइंट जो एंड जो लास्ट वाला पॉइंट है, वहां एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया है। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके जो जो मैच हो रहा था इस तरह से कर्व, जो जो ड्रॉ हो रहा था और कर्व के ऊपर हमने क्या किया, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया। बट कुल मिला के एक चीज समझ लो कि यूनिफॉर्म रहा तो स्ट्रेट रहेगा और यूनिफॉर्म नहीं रहा तो कर्व ड्रॉ होगा, क्योंकि स्ट्रेट लाइन तो ड्रॉ ही नहीं हो सकता, क्योंकि स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होने के लिए सभी एक लाइन में रहना जरूरी है। ओके क्लियर। अब चलते हैं आगे, अगला फिर और कुछ चीजें हम बताएं। अब अब आगे हम एक्सेलरेशन के बारे में। अब एक्सेलरेशन की अगर हम बात करें गाइस तो आप सभी को पता है कि एक्सेलरेशन का जो रिश्ता और नाता है वो किसके साथ रहेगा, वेलोसिटी के साथ रहेगा। अब पहला जो हमें दिया, फिर से अगर आप दे अभी आकर अगर आपने ऊपर फोकस किया होगा तो ऑब्जेक्ट कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ मूव हो रहा है, कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ मूव हो रहा है। देखो ये वाला axis, Y axis velocity and X axis time, मतलब टाइम के अगेंस्ट वेलोसिटी को प्लॉट किया हुआ है। ये हमारा एक्स एक्सिस पे टाइम एंड वाई एक्सिस पे हमारा वेलोसिटी। अब देखोगे यहाँ भी एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन दे रहा है, मतलब टाइम बढ़ रहा है बट वेलोसिटी कांस्टेंट है। लाइन, लाइन ये देखो आपको ये बढ़ता हुआ आगे दिखाई दे रहा है, इसका मतलब टाइम तो बढ़ रहा है, टाइम तो चेंज हो रहा है बट वेलोसिटी कैसा है, कांस्टेंट है। तो इसमें भी ऐसा लाइन। इसके बाद गाइस ये देखो uniform, uniform acceleration, uniform acceleration अब भी प्रदीप सर ने बताया था कि पहले एक घंटे के अंदर सेम वेलोसिटी, दूसरे एक घंटे के अंदर भी सेम वेलोसिटी, तीसरे एक घंटे के अंदर भी सेम वेलोसिटी, चौथे एक घंटे के अंदर भी सेम वेलोसिटी। तो गाइस जो, जो लाइन ड्रॉ होगा वो लाइन कैसा ड्रॉ होगा, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होगा। एंड दूसरा ये पॉजिटिव एक्सिस था, नेगेटिव एक्सिस में यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या होगा, डाउन। बट एक्सेलरेशन की बात हो रही तो फिर से बोल रहा हूं कि जो ग्राफ ड्रॉ होने वाला वेलोसिटी टाइम के अगेंस्ट होने वाला, फिर से जो ड्रॉ होगा वो कहाँ ड्रॉ होगा, decline side, downward side. Okay अब आगे अगला ये देखो ये वाला, अब जिसके अंदर नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन रहा तो फिर से वही घिसी पिटी कहानी कि पहले समझाने के लिए दोस्त, पहले एक घंटे के अंदर, पहले एक घंटे के अंदर 2 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी कवर हुआ, दूसरे में 10 मीटर पर सेकंड कवर हुआ, तीसरे में 20 कवर हो गया, तो नॉन यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म नहीं है। तो सिंपल सी बात है स्ट्रेट लाइन होगा ही नहीं। हमने करके अभी देखा स्ट्रेट लाइन नहीं होगा, तो फिर कैसा ड्रॉ करना पड़ेगा, पहले स्टार्टिंग टू एंडिंग हम मैच कर लेंगे, फिर एक कर्व ड्रॉ कर लेंगे। ओके, पहले स्टार्टिंग टू एंडिंग जो अपना है वहां से, क्योंकि एक स्टार्टिंग टू एंडिंग हमने लाइन ड्रॉ कर दिया जहां तक हमें करना है, फिर यहीं हमने कर्व ड्रॉ कर दिया, इतना कर दिया तो भी अपना काम हो गया। तो भाई ये पूरा ग्राफिकल मेथड, मतलब ग्राफ के थ्रू हमने मोशन को दिखा दिया कि कब रेस्ट रहता है तो कैसा रहता है, स्ट्रेट रेस्ट रहेगा तो, कांस्टेंट रहा तो भी स्ट्रेट उसी लाइन पे रहेगा, समझ में आया। यूनिफॉर्म रहा तो ओके स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होगा, और नॉन यूनिफॉर्म रहा तो कर्व ड्रॉ होगा। ये सभी चीजें मैंने इसके अंदर बताई, बस एक एक बार क्या करना है आपको प्रैक्टिस कर लेना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।